तो समाचार पत्रिका में छापा गया कि भारत में रक्षाबंधन का प्रारंभ मुगलों ने किया। आलमगीर टू को एक हिंदू महिला ने बचाया और आलमगीर ने उस महिला को अपनी बहन बना लिया। तब से सलोना पर्व या रक्षाबंधन मनाना प्रारंभ हुआ। दूसरी कहानी लिखी गई कि हुमायूं को रानी कर्णावती ने राखी भेजी थी और तब से इस पर्व का प्रारंभ हुआ। अब लॉजिक देखना भाई, रानी कर्णावती के पति थे राणा सांगा, जिनकी लड़ाई हुई बाबर से और उस लड़ाई में वो चोटिल हुए और उनकी मृत्यु हुई। मृत्यु के बाद रानी ने राजभार संभाला और अपने पति के हत्यारों यानी हुमायूं जो बाबर का बेटा था उसको राखी भेज दी। वाह, लॉजिक समझ में आ रहा है तुम्हें? और इन सब कहानियों से दूर महाभारत में लिखा है कि श्री कृष्ण के हाथ पर एक बार चोट लगी थी, उसके बाद द्रौपदी ने उनको कोई कत्तर बांधी और तभी से ही श्री कृष्ण ने उनकी रक्षा करने का प्रण लिया और तब से ये त्योहार मनाया जाता है। अब आपको किस पर विश्वास है आप देख लो।